अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे दिन गुजार रहे होंगे। Welcome to my channel. और आज हमारे चैनल पे होने लगा है मैजिक। अरे भाई रुकें, बहुत अच्छा मैजिक है, बड़े सारे मैजिकल लोगों की तबीयत साफ़ करने के लिए। मैं सच बोल रही हूँ। देखें, आज हम पहले एक मैजिकल सी वाइट सॉस बनाएंगे। उस मैजिकल वाइट सॉस में मैजिकल पास्ता डालेंगे और फिर होगा मैजिक। और मैजिक क्या होगा कि सब खाएंगे इसको। तो मैजिक और भी बहुत कुछ करेगा, लेकिन पहले हम रेसिपी देख लेते हैं, ठीक है। तो रेसिपी क्या है? बहुत सादी रेसिपी है, बहुत प्यारी रेसिपी है, बहुत मैजिकल रेसिपी है। और वो ये है कि आपने लेना है तीन टेबल स्पून ऑयल और उसमें डालने हैं तीन टेबल स्पून मैदे के। अच्छे से भूनना है जैसे मैं भून रही हूँ। और फिर इसमें दोबारा तीन टेबल स्पून ऑयल डालना है ताकि ये इस तरह पेस्ट की फॉर्म में आ जाए। बिल्कुल यहाँ मैजिक नहीं हुआ, यहाँ हमारा फ़ोन रिकॉर्डिंग नहीं कर रहा था, खुद ब खुद उसका दिल किया कि मैं बंद हो जाऊँ तो वो बंद हो गया, इसलिए आप यहाँ देख नहीं सके। मैंने दोबारा इसमें तीन चम्मच ऑयल के डाले हैं। तो इस तरह हमारा मैदा पेस्ट फॉर्म में आ गया है और इसको मैंने अच्छे अच्छे से भून लिया है। अब इस मैदे के अंदर हम डालेंगे spices. तो सबसे पहले इसमें जा रहा है yakhni powder. आप chicken powder भी डाल सकते हैं, आपकी मर्ज़ी। और उसके बाद जा रही है इसमें काली मिर्च। थोड़ी काली मिर्च है, आधा टीस्पून, आप चाहें तो ज़्यादा भी रख सकते हैं, मगर मेरे हिसाब में इसको इतना ही रहने दें, क्योंकि इस वाइट सॉस मैकरोनी का मज़ा ही हल्के फुल्के नमक मिर्च में है। तो अब इसमें हम डालेंगे नमक, जो कि आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से डाल सकते हैं। मैं ज़्यादातर एक से थोड़ा कम चम्मच नमक डालती हूँ। तो इसमें नमक, मिर्च और यखनी आप डाल लें और हमारी ये जो वाइट सॉस है इसमें बस इतने ही मसाले डलेंगे। तो इन मसालों के बाद हमने क्या करना है, बहुत ज़रूरी काम करना है, और वो ये है कि हमने इसमें दूध डालना है। मैं थोड़ा ज़्यादा वाइट सॉस बनाती हूँ मैकरोनी के लिए, क्योंकि मुझे ज़रा क्रीमी सी अच्छी सी मैकरोनी पसंद है। मगर बहरहाल यहाँ मेरी पसंद की बात तो हो ही नहीं रही, यहाँ तो मैंने आपको एक मैजिक की बात बताई थी ना, तो वो मैजिक भी अभी मैं आपको बताती हूँ क्या होगा। उससे पहले जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये कि अभी मैंने इसमें दूध डाला है, तो आप दूध डालने के साथ ही चूल्हा बंद कर देंगे, जैसे मैंने बंद कर दिया है। ये सारी डिश अब बंद चूल्हे के ऊपर पकेगी, हम इससे ज़्यादा इसको नहीं पकाएंगे। ये आप देख रहे हैं कि मैंने इसमें दूध डाला है, मैं इसको मिक्स कर रही हूँ। आप इसको विस्क लेके उससे भी विस्क कर सकते हैं, ठीक है, और कीजिएगा ताकि इसमें गिल्टियाँ ना पड़ें। <clears throat> अब चलते हैं मैजिक की तरफ। कौन सा मैजिक होने वाला है? तो भाई आपके घर में, मेरे घर में, मेरे नेबर्स के घर में, आपके नेबर्स के घर में, उनके नेबर्स के घर में, मतलब कि सबके घरों में कोई ना कोई ऐसा पीस ज़रूर होता है जो जब आप खाना बनाते हैं ना तो उसमें कीड़े की तरह चीज़ें निकालते रहते हैं भाई प्लेट में कि मैं तो ये नहीं खाता, बल्कि कुछ की अम्मियाँ भी होती हैं, क्या कहती हैं, अरे भाई मेरे बच्चे तो ये बिल्कुल नहीं खाते, आपने इसमें ये क्यों डाला? और जनाब लेटेस्ट, बिल्कुल लेटेस्ट एनकाउंटर में मुझे सुनने को मिला कि आपने इसमें चीज़ डाला होगा, हमारे बच्चे तो चीज़ ही नहीं खाते। अरे भाई, इसीलिए आपने देखा कि ये है मैक्रोनी बग़ैर वेजिटेबल्स के और ये है वाइट सॉस बग़ैर चीज़ के। हो गई ना मैजिकल, सब खा सकते हैं। बहुत अच्छी, बहुत माइल्ड सी रेसिपी, बच्चे भी खा सकते हैं, बड़े भी खा सकते हैं, जिनको बीपी है वो भी खा सकते हैं। I hope कि आपको ये अच्छी लगी होगी। बस इसमें थोड़ा सा ऊपर से मिक्स स्पाइस, थोड़ी सी धड़ा मिर्च ऐसे ही दिल को खुश करने के लिए डाला है। अरे हरा धनिया नहीं डाला क्योंकि वो भी कुछ लोग नहीं खाते, घास फूस है ना, नहीं खाना चाहिए, बिल्कुल नहीं, सेहत के लिए अच्छा नहीं होता। तो चलें जनाब, ये थी हमारी आज की रेसिपी। I hope कि आपको अच्छी लगी होगी। आप इसको सैलड के तौर पे भी यूज़ कर सकते हैं एज ए साइड डिश, और छोटे बच्चों के लिए भी। ज़रूर बताइएगा कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।